आ रहा है।
मुल्क के शुमाली हिस्सों के अंदर जहां पर बारिशों का सिलसिला जारी है तो Jammu Kashmir पहुंचते पहुंचते भारी बर्फबारी पिछले सात आठ घंटों से मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जहां पर शुमाल जुनूब में भी मामूलात जिंदगी ताज़ा बर्फबारी से मुतासिर हुए हैं। वादी Kashmir में बिजली पानी की सप्लाई जहां पर बर्फबारी से मुतासिर हुई है तो बड़ी बात यह कि वादी Kashmir का राब्ता ही बाकी दुनिया से इस वक्त मुनक़ता हो गया है, चाहे वो जमीनी रास्ता हो, फिजाई राब्ता हो, वो मुनक़ता हो गया है। और दूसरी तरफ इस सिलसिले में हुकाम को एहतियातन दर्जनों ऐसी परवाजें जो मनसूख करनी पड़ी या फिर ताखीर से चल रही हैं, जो तय शेड्यूल थे उसके मुताबिक नहीं चल रही। और इस वक्त भी वादी Kashmir के अंदर जुमा जहां पर शुमाल जुनूब के अंदर बर्फबारी का सिलसिला इस वक्त भी जारी है और न सिर्फ Kashmir वादी के अंदर, Jammu सूबे के अंदर भी बदलते मौसम के साथ ही लोगों की मुश्किलात में इजाफा हुआ है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चले, बदलते मौसम के बीच इंतजामिया की तरफ से कई अहम फैसले लिए गए हैं। यूनिवर्सिटी हुकाम, बोर्ड हुकाम और उसके साथ साथ दीगर महकमों की तरफ से भी फैसले लगातार लिए जा रहे हैं। इसके साथ हम दूसरी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर Jammu Kashmir के अंदर इस वक्त भी बर्फबारी हो रही है और आज इम्तिहानात का सिलसिला भी साथ साथ चल रहा है। तो ऐसे में Kashmir यूनिवर्सिटी की तरफ से जहां पर ताजा बर्फबारी या बदलते मौसम के बाद आज का होने वाला इम्तिहान मुलतवी कर दिया गया है। Jammu Srinagar कौमी शाहरा भी बंद है। बर्फबारी के बाद हवाई सफर भी महंगा हुआ है। मुश्किलात ही मुश्किलात अवाम के लिए। और दूसरी तरफ महकमा मौसमियात ने पेशनगोई कर दी है कि फिलहाल 6 जनवरी तक इसी तरह का मौसम रहेगा। हल्की से दरमियाना दर्जे की बर्फबारी तमाम इलाकों के अंदर होने के आसार नजर आ रहे हैं। और फिलहाल हल्की ठंड जो है दर्जा हरारत में जरूर बेहतरी गुज़श्ता दिनों के मुकाबले आएगी, लेकिन बर्फबारी और हल्की बारिशों से फिलहाल लोगों को राहत 6 जनवरी तक नहीं मिलने वाली है।
वादिया Kashmir बर्फ की सफ़ेद चादर में मलबूस हो गई है और यह साल नौ की पहली बर्फबारी है जिसका जनूबी Kashmir में ज़्यादा असर दिख रहा है। बर्फबारी की वजह से श्रीनगर हवाई अड्डे पर इतवार को आने वाली सभी परवाजें मुतासिर हुई, यानी सबको कैंसिल करना पड़ा, जबकि श्रीनगर Jammu शाहरा बंद रही। वादी का जमीनी राब्ता भी मुनक़ता और हवाई राब्ता भी मुनक़ता हुआ है। सनीचर और इतवार की दरमियानी शब से हो रही बर्फबारी का सिलसिला आज सुबह भी कई इलाकों के अंदर जारी है। और श्रीनगर शहर की जब हम बात करेंगे तो श्रीनगर में यानी शहर में सनीचर और इतवार की दरमियानी रात को हो रही तेज हवाएं चलने के चलने लगी, जिस दौरान बारिशें भी कहीं पर हुई और उसके फौरन बाद बर्फबारी का सिलसिला शुरू हुआ, जो आज भी वक्फे वक्फे से लगातार जारी है। और वस्ती Kashmir बडगाम के मैदानी इलाकों में बर्फबारी के नतीजे में मामूलाती जिंदगी मुतासिर होकर रह गई और बालाई और मैदानी इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला शाम देर गए तक जारी रहा। शाम गए तक चरार शरीफ में ग्यारह इंच, यूसमर्ग यूसमर्ग में डेढ़ फुट, पखरपोरा के पास डेढ़ फुट, नौगाम और वतरगाम के आसपास के इलाकों के अंदर भी 12 इंच से ज्यादा बर्फ जो है वो रिकॉर्ड की गई है। चार शरीफ के ओर जाने वाले रास्ते कल पूरी तरह से मुतासिर रहे और बाद में इंजीनियरिंग महकमे की गाड़ियां भी नजर आई है। जनूबी Kashmir की अगर हम बात करें तो कुलगाम से जो रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक गुज़श्ता शब शदीद बर्फबारी का सिलसिला जारी रहा और ज़िले में डेढ़ फुट से तीन फुट तक बर्फबारी रिकॉर्ड की गई है। डेढ़ फुट से तीन फुट तक बर्फबारी जो है वो रिकॉर्ड की गई है जनूबी Kashmir के अंदर। और आ, इसके साथ साथ डीके मर्ग, दमहाल, हांजीपोरा, अहरबल, मित्रीगाम और दीगर इलाकों के अंदर लगभग दो फुट के करीब बर्फ जो है वो रिकॉर्ड की गई है। और इसी तरीके से कुलगाम और देवसर और दीगर इलाकों के अंदर आठ से बारह इंच के बीच में बर्फ को कल रात देर गए रिकॉर्ड किया गया है। और जहां हम जनूबी Kashmir की आपको बात कर रहे हैं तो पुलवामा, कुलगाम, शोपियां और अनंतनाग के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, स्पेशली शोपियां के पहाड़ी इलाकों के अंदर जोरदार बर्फबारी जो है वो होने को मिली है। और शुमाली Kashmir की, नॉर्थ Kashmir की जब हम बात करते हैं तो बांडीपोरा से अब शुरुआत कीजिए, तिलेल तक का इलाका ले लीजिए। गुरेज तिलेल इलाके में सनीचर और इतवार की दरमियानी शब हल्की बर्फबारी हुई और सुबह के वक्त कहीं 12 इंच तो कहीं पर 3 इंच तक बर्फ रिकॉर्ड की गई थी। लेकिन बाद दोपहर सूरज निकल आया और हल्की धूप भी छाती रही देखने को मिली। और वहीं शाम होते होते दोबारा से शुमाली Kashmir के कई इलाकों के अंदर जबरदस्त बर्फबारी हुई है। गुलमर्ग, टंगमर्ग, पटन, रफियाबाद कस्बा और बारामूला में हाजीबल और दीगर इलाकों के अंदर चार इंच से एक फुट तक बर्फ को रिकॉर्ड किया गया है। गुलमर्ग और टंगमर्ग में सात इंच बर्फ जहां मेन टाउन के अंदर, वहीं पर गुलमर्ग स्की रिजॉर्ट पर दोबारा बर्फबारी होने की वजह से मौसम इस वक्त इंतहाई खुशगवार है उन लोगों के लिए जो वहां पर बर्फ का नजारा करना चाहते हैं।